ਸਰਵੇ ਕਲਾ ਸਮਰੱਥ ਢੋਲਣ ਤੇ ਰਾਖੋ ਪ੍ਰਭੂ, ਨਾਨਕ ਦੇ ਕਰ ਹੱਥ। ਸੋ ਕੋ ਅਟਲ ਗੁਰ ਸੇਵੀਏ, ਐਨ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਈ। ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸੀਏ ਗੁਰੂ ਕੈ, ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਦੀਨ ਕੇ ਦਾਤੇ, ਮੇਰਾ ਗੁਣ ਅਵਗੁਣ ਨਾ ਵਿਚਾਰਿਓ ਕੋਈ। ਮਾਟੀ ਕਾ ਕਿਆ ਤੋਪੈ ਸੁਆਮੀ, ਮਾਨਸ ਕੀ ਗਤੀ। ਤਿਚਰ ਮੂਲ ਨਾ ਥੁੜੇਂਦੋ, ਜਿਚਰ ਆਪ ਕਿਰਪਾਲ। ਸਬਦ ਅਖੁੱਟ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕਾ, ਖਾਈ ਖਰਚ ਤਨ ਮਾਲ। ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਸਿਰ ਸਾਹਾਂ ਦੇ ਸਾਹੋ। ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆਂ ਸੋਹੀਐ, ਸਭਨਾ ਦਾ ਵੈਸਾਹੋ। ਸ੍ਰੀ ਚੰਦਰ ਦੇਵੰ ਸ਼ਿਵਮਾਦਵਤੀਆਂ ਭਸਮਾਮਦੇਵਤੰ ਸਸੀ ਸ਼ੋਭਵਰਣੰ ਪਦਮਾਸਨਖਤੰ ਸੁਖਦੰ ਜਿਤਿੰਦਰਾਂ ਵਾਇਆ ਕਾਇਆ ਚਤੈ ਸਤਤੰ ਭਜਿਆਂ। हमारे प्रातः स्मरणीय श्री श्री सदगुरुदेव भगवान गुरु पिता जी महाराज, स्वामी श्री अवधेशानंद जी महाराज, स्वामी हमारे प्रातः श्री RAMDEV जी महाराज, स्वामी श्री नासिक वाले महाराज, आज आप सबके बहुत बड़े भाग हन। महाराज जी की ऐसी कृपा है कि जो बहुत ही पूजनीय प्यारे संतों के आपको विदेश में दर्शन करवा रहे हैं। आपके बहुत बड़े भाग, धन्यवाद। सो बहुता कहते नहीं हुए, महाराज जी नासिक वाले पहले कुछ मिनट के लिए प्रवचन करेंगे।
ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। आत्मा त्वं गिरिजामती सहचरा प्राणा शरीरं गृहम् पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधिस्थितिः संचार पदयो प्रदक्षिणविधि स्तोत्राणि सर्वा गिरो यद्यत् कर्म करोमि तत्तदखिलं सम्भूतवाराधनं सम्भूतवाराधनम्। परम पूज्य प्रातस्मरणीय श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ अनंत श्री विभूषित और हम सबको बहुत बहुत प्यार करने वाले परम पूज्य स्वामी गुसानंद जी महाराज, जूना पीठाधीश्वर आचार्य महामंडलेश्वर स्वामी अवधेशानंद जी महाराज, योग सम्राट SWAMI RAMDEV जी महाराज, स्वामी परमानंद जी। बड़े सौभाग्य की बात है हम सबके लिए कि इंद्रप्रस्थ से यात्रा शुरू करके प्रारंभ की थी, थाईलैंड पहुँचे और वहाँ सबसे पहले हमने भगवान शिव की आराधना की थी और उसके बाद भगवान विष्णु को एक सहस्त्र कमल चढ़ाए थे वहाँ के ऊपर।
आज हमने यहाँ के ऊपर भगवान विष्णु का जो मंदिर है अंकोरवाट, दुनिया के अंदर सबसे बड़ा मंदिर है, इसको माना जाता है। आप कल्पना करिए कि उस समय किस तरह से राजा महाराजाओं ने इस मंदिर का निर्माण किया होगा। हम लोगों को देख कर के पसीना आ रहा था, उन्होंने बनाया होगा तो उनको कितना पसीना आया होगा। पाँच छः हज़ार हाथी उस समय, पाँच लाख लोग, और कितने दिनों तक ये मंदिर बनता रहा। ये बहुत ही सौभाग्य की बात है कि हमारा जो भारत उस समय कितना विशाल था और महाराज श्री जी ने जो यात्रा प्रारंभ की है, बृहत भारत यात्रा, तो ये भारत के ही अंग थे पहले। थाईलैंड हो, चाहे कंबोडिया हो, चाहे आसपास के देश हो। तो आज हमने भगवान विष्णु का दर्शन किया और यहाँ एक नदी बहती है, जिस नदी के अंदर एक हज़ार शिवलिंग वहाँ बने हुए हैं और निरंतर जलधारा शिवप्रिय और निरंतर उन शिवलिंगों के ऊपर अभिषेक होता रहता है बारह महीने। कोई करे चाहे नहीं करे, वो गंगा मैया वहाँ के ऊपर अभिषेक करती रहती है। तो भगवान शिव जो है ये देवों के देव है, महादेव है, और भगवान शिव से हमें ये शिक्षा लेनी चाहिए हर सदग्रस्त को कि मैं मानता हूँ कि आजकल परिवारों के अंदर बहुत मनमुटाव होते हैं, कुछ आपसी झगड़े होते हैं, पर भगवान शिव का जो परिवार है वो हमें शिक्षा देता है कि भगवान शिव के परिवार से हमें ये शिक्षा लेनी चाहिए कि घर में कितनी कटुता क्यों ना हो, पर घर का मुखिया अगर पावरफुल है तो वहाँ किसी प्रकार का कोई भी टकराव नहीं होता है। भगवान शिव का परिवार देखिए कितना विषमताओं से भरा हुआ है। भगवान शिव का वाहन क्या है? नंदी। माँ जगदम्बा का वाहन क्या है? शेर। कभी दोस्ती हो सकती है, पर दोनों एक साथ रहते हैं। क्यों रहते हैं? क्योंकि घर का मुखिया बहुत पावरफुल है। भगवान गणेश जी का वाहन चूहा है। भगवान शिव के गले में क्या रहते हैं? नाग। और नाग और चूहे की किसी जमाने में दोस्ती हो सकती है? कभी भी नहीं हो सकती है। फिर भी वहाँ एक साथ में रहते हैं क्योंकि घर का मुखिया पावरफुल है। भगवान कार्तिकेय का वाहन मोर है और मोर सांप खाता है। भगवान शिव के गले में सर्प है। वहाँ भी एक दूसरे के दुश्मन होते हुए भी घर का जो प्रमुख व्यक्ति है वह बहुत ही संपन्न है। तो इतनी विषमताओं से भरा हुआ परिवार जहाँ एक दूसरे के कट्टर दुश्मन है, हम तो एक परिवार के हैं, एक खून का रिश्ता है, वहाँ तो सजातीय भी नहीं विजातीय लोग भी वहाँ के ऊपर रहते हैं, फिर भी एक साथ रहते हैं क्योंकि घर का मुखिया बहुत ही स्ट्रांग है। तो अगर घर का मुखिया अगर पावरफुल हो तो न कभी हमारा परिवार टूटेगा, न कभी हमारा देश टूटेगा, हमारा देश भी अखंडित रहेगा अगर देश का मुखिया भी बहुत संपन्न हो। इसलिए भगवान शिव से हमें ये शिक्षा लेनी चाहिए। बहुत बड़ा सौभाग्य हमारा प्राप्त है, जीवन में यात्रा करनी चाहिए। यात्रा शब्द में तीन अक्षर है, या त रा। या यानी यातना दुख, त यानी तारने वाली, और रा यानी राधा, राधा माधव से मिलाने वाली, उसका नाम है यात्रा। तो भगवान विष्णु की, भगवान शिव की जो मैं यात्रा करवा रहे हैं पूज्य स्वामी गुरुशरणन जी महाराज, उनके लिए हम जितना भी कहें उतना कम है। हम तो भगवान से उनके लिए ही प्रार्थना करते हैं कि भगवान उनको खूब स्वस्थ प्रसन्न रखें और हम लोगों को खूब खूब आशीर्वाद देते रहें। यही ईश्वर से हम मंगल कामना करते हैं। ओम शांति शांति शांति।
तो एक दिन कोई पूछ रहा था कि महाराज जी टीवी में कथा आती है, मैं कहा कौन करते हैं? कहते हैं उनके मत्थे पर गोल सा टिक्का लगा होता है। मैं कहा वो तो हमारे स्वामी अवधेशानंद जी महाराज हमारे महामंडलेश्वर हैं जो हमारे बीच में आ गए आज। तो लो महाराज जी प्रवचन करेंगे।
परम वंदनीय भगवत स्वरूप पूज्य महाराज श्री, भारतीय संस्कृति और उसकी संवेदनाओं के रक्षक पोषक और भारतीय संत समाज में जाज्वल्यमान एक ऐसे नक्षत्र जिनसे न केवल भारत को अपितु भारतीय संस्कृति और उसकी संवेदनाओं के साथ जीने वाले जितने प्राणी हैं वे उन्हें पाकर आशान्वित हैं, गौरवान्वित हैं। ऐसे पूज्य SWAMI RAMDEV जी महाराज और बहुत अच्छी बात कह रहे थे, ऐसे पूज्य स्वामी संविदानंद जी और बहुत सहज जीवन जीने वाले पूज्य स्वामी परमानंद जी महाराज, यति मंडल और इस बृहत्तर भारत की यात्रा के आप सभी यात्री बंधु भगिनियों, एक अतीत की ओर हर व्यक्ति लौटता है। जो बीत गया है, रीत गया है, वह कभी-कभी आकर्षित करता है और अपने मूल की ओर, अपनी जड़ों की ओर, अपने अतीत की ओर जब व्यक्ति लौटता है तब वहाँ से वह बहुत संबल पाता है, पर कभी अतीत में रक्तपात रहा हो, अनीति, दमन, अत्याचार, शोषण, संग्रह और केवल अपने हित की चिंता करने वाले प्राणी रहे हों और हम उस समुदाय के हिस्से हों और उन पूर्वजों के अंश हम में हों, तो निसंदेह किसी एक सभ्य व्यक्ति को ग्लानि होगी, उसे हीनता का अनुभव होगा, क्योंकि उसके अतीत में रक्तपात है, हिंसा है, लोभ है, प्रलोभन है। हम भारतीयों के अतीत में, हम हमारे अतीत में ऐसा कुछ नहीं है। हमारे अतीत में हम झांक कर देखें, कवि सुद्युम्न शर्याति नभग नाभाग अम्बरीश भागीरथ हरिश्चंद्र कपिल कणाद गौतम जैमिनी पतंजलि व्यास, हमारा बड़ा अद्भुत अतीत है, अद्भुत। हम अतीत में झांक कर देखें तो हमारे पास वेद, जिससे हम अभिरक्षित हैं, संरक्षित हैं, और वो एकमात्र कल्याण का साधन है, वो एकमात्र मोक्ष का साधन है। मैं पूज्य SWAMI RAMDEV जी के साथ जब मंदिर भ्रमण पर प्रातःकाल निकला तो सीधे हम अतीत पे पहुंचे। जो वर्तमान था उसे उतना अधिक ढंग से हम देख नहीं पा रहे थे, हम रोमांचित थे अपने अतीत में झांक कर, अपने पूर्व को कुरेदते हुए, उसकी परत दर परत परत दर परत को उतारते हुए कि वो कैसा श्रम, साधन, कौशल, चातुर्य, संयम रहा होगा, वो किस प्रकार की एक बड़ी योजना बनी होगी। गणना की दृष्टि से हो सकता है मैं कुछ कम बता पाऊं, पर जैसे मुझे लगा है कि दो सौ बानवे इतने मंदिर यहाँ कंबोडिया में। मंदिर संस्कार केंद्र होता है। मंदिर हमारी संस्कृति के प्राण हैं। हमारी भारतीय संस्कृति का कोई मेरुदंड है, हमारी भारतीय संस्कृति की कोई कोई सुषुम्ना नाड़ी है, और हमारी संस्कृति को समझा जा सकता है तो मंदिर से वहाँ की सेवा, चर्या, सपर्या, उपासना, अभिषेक, स्तवन, पूजन, ध्यान, प्रार्थनाएं, इनके बिना हमारा कोई जीवन नहीं है। और आप कल्पना कर सकते हैं कि उन दोनों इन मंदिरों में किस प्रकार से पूजा चल रही होगी। मंदिर तो है जो व्यक्ति को दुर्वा के साथ जोड़ता है, धतूर से, विजया से, शमी से, बिल्वपत्र से। मंदिर तो है जो व्यक्ति को दीन और दरिद्र के साथ जोड़ता है। मंदिर ही तो है जो व्यक्ति को धरा और अंबर, अग्निजल, वायु, निहारिका और नक्षत्रों के साथ जोड़ता है। मंदिर ही तो है जो व्यक्ति के भीतर की संवेदनाओं को बहुत सरल तरल बनाता है, उसके अंतःकरण में आर्द्रता पैदा करता है। मंदिर क्योंकि भोर में निशांत वेला में उठकर उसके सीधे हाथ जाते हैं दूर्वा की ओर पुष्प चयन के लिए, वह स्नान के लिए जाता है। और अद्भुत संस्कृति हमारी कि जो सीधे प्रकृति के साथ जोड़ती है। ये दो सौ निन्यानवे मंदिर यहाँ के कंबोडिया के, जो अपने अतीत को, जब हम गए तो अतीत दिखाई दे रहा था, अतीत जो बड़ा मंगलमय रहा है, गौरवशाली रहा है। अब कल्पना तो करके देखें कि उस समय के साधन क्या रहे होंगे। आज तो हम जिस युग में जीवन जी रहे हैं वो संचार की क्रांति और सूचना की तकनीक का युग है। वो युग है कि हम, आ, हमें सब चीज़ सहज उपलब्ध है, पर उस युग की कल्पना करके आप देखें ग्यारहवीं शताब्दी की, और कुछ मंदिर लगभग दसवीं शताब्दी के, तो दसवीं शताब्दी की कल्पना तो करके देखें पूर्व में, तो ध्यान रखना अतीत को कुरेद कर देखेंगे तो अपने पूर्वजों में प्रचंड पुरुषार्थ पाएंगे हम कि वे पुरुषार्थी थे, वे बड़े संयमी थे, वो योजना बनाकर चलने वाले बड़े संयमी प्राणी थे। इसलिए यहाँ मैं SWAMI RAMDEV जी महाराज को जिस ढंग से उनके आसपास में देख रहा था, कभी उनके चेहरे पर व्याकुलता और कभी एक बालक जैसा उल्लास कि वो एकदम पत्थर पर चढ़ गए और फिर नीचे, और वो सब एक एक चीज़ छूकर भी देख रहे थे, और सहसा उनके भीतर कुछ ऐसे ही भाव जगे कि ये समूचा, ये पूरा देश ही एक तरीके से गोद ले लिया जाए कि यहाँ के सारे झील, जलाशय, सरित सरोवर, तालाब, उद्यान और यहाँ की गलियाँ, यहाँ के मंदिर, ये फिर सब हमारे हाथों में आए कि अगर वो नहीं सहेज पा रहे हैं किन्हीं कारणों से तो हम सहेजें। आ, मैं ये कहना चाह रहा था कि उन्होंने करोड़ों लोगों को स्वास्थ्य दिया है और उन्होंने केवल तन के स्वास्थ्य की चर्चा नहीं की, अर्थ भी जब दुर्बल हो गया था, अर्थ को भी जब रुग्णता आ गई तो अर्थ की भी चर्चा उन्होंने की है। मुझे नहीं लगता कि इस एक शताब्दी में अर्थ की शुचिता की बात किसी ने कही हो जो पूज्य SWAMI RAMDEV जी महाराज ने कही है, जो अर्थ की शुचिता की।
लेकिन आज उनके भीतर में एक और नई बात जगी है, वो संस्कृति के संरक्षण की भी बात कह रहे हैं कि, कि हमारे साधन हम और हमारी सामर्थ्य या हमारी विद्या विभूति या जो कुछ भी हमारे पास वैसा है जो बड़ा अलौकिक है या जो चमत्कृत करता है दूसरों को, उसे संस्कृति का रक्षण भी हो। वो खैर महाराज जी की बात रही होगी, पर हाँ वो चूँकि संस्कृति के साथ जुड़े हैं और हम यहाँ कोने कोने में जो देख रहे थे वो पुरुषार्थ था, और पुरुषार्थी को, उद्योगी को सब कुछ मिला है, जो निठल्ला है उसे कुछ नहीं मिला है। अप्रमत्तेन वेदव्यम सर्वत तन्मयो भवेत, जो अप्रमत्त है उसे कुछ मिला है। प्रणवो धनो सरो ही आत्मा ब्रह्म तरु लक्ष्य मुच्यते। तो जो अप्रमत्त है, जो अप्रमत्त का अर्थ है जो प्रमादी नहीं है, उसे सब कुछ मिला है। हम पूर्वजों के साथ जुड़कर उस अतीत को झांक कर देखें तो पाएंगे कि वो क्या पुरुषार्थी रहे होंगे। और ये महाराज जी हमको ले कहाँ आए? अच्छा, एक सच्ची बात मुझे कहनी है कि यहाँ किसी गाइड की हमें ज़रूरत नहीं है, महाराज जी हमारे पास हैं, उन जैसा गाइड कोई नहीं हो सकता। कई बार तो देखा कि गाइड प्रस्तर पर जो है, भित्तियों पर जो है, पाहनों पर जो है, उसे कुछ बताने में उतना न तो वो समर्थ है न उसे उसको समझ आ रहा है, पर जिस ढंग से महाराज जी व्याख्या कर सकते हैं। हम प्रार्थना करते हैं भगवान से कि हमारे जीवन की यात्रा है उसमें भी महाराज जी निरंतर हमें ऐसे अनुग्रहित करते रहें। और ये बड़ा, ये बड़ा कोई उनका ही अनुग्रह है, उनकी बड़ी कृपा है कि उन्होंने इस तरह से हम सबका चयन कर लिया। और ये एक दृष्टि से कभी यों किसी जो साधक नहीं है, जो विचारक नहीं है, जिसे श्री चरणों की सन्निधि नहीं मिली है, हो सकता है कि एक पल के लिए वो इसे पर्यटन समझ ले, यह हो सकता है कुछ लोग इसे देशाटन समझ लें, पर विशुद्ध रूप से सच मानिए ये अंतःकरण के रूपांतरण के लिए यात्रा है कि हम पुरुषार्थी बने, अपने अतीत को देख सकें और हमको सीख सकें। तो हो सकता है कि एक दृष्टि से कहीं ये किसी को पर्यटन दिखे, देशाटन दिखे, पर ऐसा नहीं है। ये विशुद्ध रूप से वो यात्रा है जो हमारी साधना में कहीं गतिरोध है, कहीं शैथिल्य है, कहीं कोई नैराश्य है, कहीं कोई चुप्पी है, किंचित कोई पलायन है, तो उसमें और अधिक ऊर्जा, ओज और सामर्थ्य पैदा कर देने वाली यात्रा है। आप सब भाग्यशाली हैं, हम सब भी। मैं तो कुछ और बात कहना चाह रहा था, पर चूंकि आज स्वामी जी के के साथ रहा दिन भर, पूज्य RAMDEV जी महाराज जी के साथ, और वो किस तरह से चिंता कर रहे थे यहाँ भी रहकर। वो केवल भारत में रहकर भारतीयों की चिंता नहीं करते, वो यहाँ कंबोज देश में कंबोडिया के इन बिखरे मंदिरों की व्यवस्थाओं को देखकर वो किस ढंग से न केवल चिंतित थे बल्कि वो बहुत अंदर से आहत थे। ये देखकर मैं बड़ा निश्चिंत हूँ कि मेरे देश का संन्यासी अगर ऐसा है तब हमारी संस्कृति पर कभी कोई आक्रमण नहीं कर सकता, कभी नहीं कर सकता, और वो सुरक्षित है और वो, वो सर्वथा कल्याणकारी है। क्रम से माइक मैं महाराज जी तक पहुंचा रहा हूँ, SWAMI RAMDEV जी महाराज तक। पूज्य श्री चरणों में अनेक प्रणाम करते हुए आ, मैं स्वामी जी का आह्वान करता हूँ कि वो अपने उद्गार व्यक्त करें इस अवसर पर।
मैं तो एक सप्ताह पहले आज मैं इस कंबोज देश में और यहाँ इस इम्प्रेस में महाराज जी से ब-, सभी इम्प्रेस हुए तो पहले से ऐसे होंगे हम सब। मैंने तो सोचा ही नहीं था। मैंने तो PATANJALI YOGPEETH में सेवा सदन का उद्घाटन हो रहा था। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भाई अमित शाह जी वहाँ पर आ रहे थे, तो मैंने सोचा महाराष्ट्री होंगे तो वो भी आशीर्वाद दे देंगे। मैंने महाराष्ट्री को फ़ोन किया, महाराष्ट्री सेवा सदन का उद्घाटन हो रहा है, आप कहाँ हैं? बोले बेटा हम मत यहीं पर हैं रमन रेती में, आप आ सको तो आज आ जाओ। तो मैंने कहा महाराज अब आपके आदेश को तो मैं कभी टाल नहीं सकता, क्योंकि मैं अपने इस जीवन में कुछ ऐसे महापुरुषों का आशीर्वाद अपने सिर पर मानता हूँ जिन्होंने मुझे बहुत अधिक संबल दिया है। उनमें एक सबसे बड़ा नाम पूज्य गुरुशांत जी महाराज जी का है। उनको मैं गुरु तुल्य पिता तुल्य मानता हूँ और उनका बहुत अनुग्रह है। और पूज्य स्वामी जी महाराज एक बात कहते भी हैं और वो सत्य है कि जीवन में किसी न किसी एक बड़े का आशीर्वाद अपने सिर पर रहना ही चाहिए, और जिस व्यक्ति पर किसी न किसी बड़े का आशीर्वाद अनुग्रह रहता है फिर उसके ऊपर साक्षात भगवान की भी कृपा रहती है और उसका जीवन में कभी भी अशुभ अमंगल नहीं हो सकता है। तो मैंने कहा महाराज श्री अभी तो ये कल बहुत बड़ा आयोजन है, तो फिर बोले बेटा फिर हम वहाँ, तुम बृहद भारत अखंड भारत की बहुत बातें करते हो, तो अब उसको अपने आँखों से साक्षात उसका दर्शन क्यों ना किया जाए। तो फिर मैंने कहा महाराज जो आदेश हो बताओ। बोले तुम आ सको तो आ जाओ। तो हमने तो कुछ देखा ही नहीं, बस हम आ गए। <laughs> तो जो है भारत के गौरवशाली अतीत की हमने बहुत बार बातें की हैं, अखंड भारत की बातें की हैं, बृहत्तर भारत की बात की है। कहाँ तो हमारा अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान से लेकर के और इधर इराक, ईरान, रोम, मिस्र तक, और इधर जो है उत्तर में हम देखें तो तिब्बत और मान कैलाश मान सरोवर तक, और उससे भी आकर मंगोलिया तक, और इधर हम देखें तो म्यांमार जो बर्मा देश आज जिसको कहते हैं, फिर जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया और इधर श्रीलंका तक। बहुत बड़ा भारत का वैभव था, यश था, गौरव था, सामर्थ्य था। माने सैन्य शक्ति में, अर्थ शक्ति में, ज्ञान शक्ति में, भौतिक बल में, आध्यात्मिक बल में भारत जैसा कोई और न था। भारत सबका सिरमौर था, यह सोच के हम गौरवान्वित होते हैं। और पूज्य महाराज श्री ने आपको उस भारत के स्वर्णिम अतीत का अपनी आँखों से प्रत्यक्ष दर्शन करवाया है, ये भी हम सबका बहुत बड़ा सौभाग्य, महाराज श्री का बहुत बड़ा अनुग्रह। पूज्य स्वामी अवधेशानंद जी महाराज, मैं उनको बड़े भ्राता के रूप में मानता हूँ और उनका अनन्य स्नेह रहता है। जब हम, क्योंकि आप पूज्य महाराज श्री के साथ पहले सब मंदिरों का दर्शन करके आ चुके थे, तो हमने सोचा कि आए दो दिन के लिए हैं तो फिर क्यों जो है वक्त गवाया जाए। भाई हम तो अब बीस साल से खुद आराम किया नहीं, तो भाई जो हमारे पास में रहेगा फिर उसको आराम तो करने देंगे नहीं हम। तो मैंने कहा महाराज रात सोने के लिए बहुत है, दिन में तो चलो फिर दर्शन ही करते हैं, तो हम चल पड़े। तो क्या अद्भुत दर्शन है। जब खंडरों में इतना तेज है, ओज है, जब कभी ये मूर्तमान रूप में होंगे तो कितनी आभा होगी उसका हम थोड़ा सा अंदाज़ा तो लगा ही सकते हैं। और जैसे कि महाराज श्री कह रहे थे, महाराज श्री को तो अब महाराज जी मंदिर में प्रवेश कर रहे और बता रहे कि यहाँ ऐसा है, यहाँ ऐसा है, ऐसा। मैंने कहा महाराज क्या पहले आ चुके आप? नहीं, पहली बार आ रहा मैं। महाराज श्री जो है अब जैसे पूज्य अवधेशानंद जी महाराज कह रहे थे कि जो गाइड है वो बेचारा कुछ चीज़ों को समझ ही नहीं पा रहा था, अब कुछ नाम भी उच्चारण ठीक से नहीं कर पाते ये लोग, इनकी जो है जो टंग है वो उस प्रोनाउंसिएशन में मुड़ती ही नहीं है कई जगह, तो अब वो कुछ दृश्य उनको समझ में भी नहीं आते हैं। अब वो द्वारपालों को ही विष्णु बता देते हैं <laughs> कि ये विष्णु, तो महाराज उनको बता रहे भाई ये ये द्वारपाल है, ये विष्णु नहीं है, विष्णु अलग होते हैं। खैर जो भी बातें थी, लेकिन इतना इतनी भव्यता, इतनी दिव्यता, और ये एक डेढ़ करोड़ की आबादी वाला देश है। हम कभी भी की राजनीतिक पराधीनता की बात नहीं करते हैं, लेकिन सांस्कृतिक रूप से इस देश को निश्चित रूप से अपने को गोद लेना चाहिए, क्योंकि ये सारी विरासत अपनी और इसके महत्व को हम समझते हैं, और वो हमारा प्राण है, हमारी आत्मा, हमारा स्वाभिमान है, वो हमारी पूजा है, वो हमारा ध्यान है, वो हमारी उपासना है।
सांस्कृतिक विरासत और उसके भीतर अपने धर्म का दर्शन, अपने पूर्वजों के शौर्य का, पराक्रम का, उनके तप का दर्शन। अब हम एयरपोर्ट पर उतरे तो सबसे पहले हाथी है, ऐरावत है, उसके ऊपर इंद्र बैठा है। अब हिंदुस्तान के एयरपोर्ट पर घुसो तो पता ही नहीं लगता कि आप रामकृष्ण के देश में आ गए। आप हिंदुस्तान के एयरपोर्ट पर घुसकर ये नहीं बता सकते कि रामकृष्ण हनुमान का, शिव का, पार्वती का, जैसे पूज्य महाराष्ट्र कह रहे थे गौतम का, जमुना पाणिनि, पतंजलि महर्षि वेदव्यास का देश है, ये आप एयरपोर्ट पर घुस के नहीं बता सकते। ये आप कहीं देश के तमाम जो है विधानसभाओं, लोकसभाओं को देख करके नहीं बता सकते। ये तो राष्ट्रपति भवन में थोड़ी सी कृपा होगी और राज-, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी बहुत आध्यात्मिक व्यक्तित्व थे, इसलिए वहाँ पर गीता के श्लोक अंकित हैं, क्योंकि यहाँ चीज़ों को समझा ही नहीं गया। मुझे लगता है कि इसमें तप और पुरुषार्थ चाहे कितना ही क्यों ना करना पड़े, हम लोग जरूर कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे कि जिससे कि अपना जो गौरव है, अपना स्वाभिमान, अपना सम्मान, अपना ध्यान, अपनी उपासना, अपने पूर्वजों का जो तप है वो और प्रखरता के साथ मुखरित हो। और ये तो एक पक्ष इसका।